हेलो जी, वेलकम टू जैस्वीस किचन, आज आप बना मांगे एग्लेस गवावा केक, यानि कि अमरूत दिनाल केक बना मांगे, बहुत ही हल्दी, बहुत ही डिलीशियस, बिना शूगर दे, मैं इस 3,5 इंच दा, रेक्टेंगुलर शेप दा केक टिन लिया है, तुसी राउं इंग्रिण्स चान लमागे, इदिछ मैं एक कप फूरा परकेटाइस हो है मेल दाया है, वो आटा ले आए, कनक दा आटा, ते अद्धा कप मैं मैदा एड़ कीता है, तुसी सारा आटा ले सकते हो, या सारा मैदा भी ले सकते हो, दो टेबल स्पून मैं मैदा कड ले आए, वो दी जगाते दो टेबल स्पून पारके, मिल्क पाउडर आड कर दिता है, जिदन अलदा टेस्ट होर भी रिच्छो जाएगा, हुन मैं एक टी स्पून यानि की छोटा चमच बेकिंग पाउडर ले आए, ते अद्धा छोटा चमच बेकिंग सोडा ले आए, फिर अपा आड कर दो दो चुटकी नमक दी, जड़ा के दी स्वीटनेस नू यानि की मिठे नू बैलेंस कर देगी, अपा ए सारे ड्राइ इंग्रीडेंस नू तेन वरी छानागे, जदो विया अपा कोई केक बनाने है, उनू फ्लफी बनान वास्ते, सॉफ्ट बनान वास्ते, या कि नम्यारी अपा चान दे है, उनने बारी ची ओ दे विच एर इंकॉर्परेट हुंदी रन दी है, मतलब फिर केक स्पॉंजी बन दा है, ते अपा तेन वरी इनू छान लवांगे सारी चीजा नू ते ए जड़ा केक है ना बहुत ही हेल्दी, बहुत ही डिलिशियस पनने व अर्टिफिशल स्वीटनेस थे, ते इस सारी चीजना साथ डेले बहुत ही लाइवांद हुंदी है, इनना दे फाइदे तुसी गूगल ते सर्च कर सकते हो, तो हुन आपा एक मीडियम साइज दा जड़ा अम्रूद लेया है, दो केले लेया है, और दास खजूरा में लेया अम्रूद कोशिश करो कि बहुत ज्यादा राइप ना लेना क्यूंकि अगर ओवर राइप होंदा है, अम्रूद ओधा टेस्ट विच फर्का जाना है, ओधा टेस्ट उनना फ्रेश नहीं आनदा, तो एस करके ना थोड़ा हरा होवे, बहुत ज्यादा हरा भी नहीं तखट हो जाएगा केक, पक्या होवे, लेकिन बहुत ज्यादा हरा ना होवे, ते अपा हुनने दे ना, पीसिस करके ना, डी सीड कर दे मांगे ना, क्योंकि यह दे विच लेड़ा बीज हुंदे है, वो मूद वी चान के जदवासी पामे नू ग्राइंडी कर लेना है, पर सीट न बनानाज यूज कर रहे हैं, बनानाज फुल अफ पोटेशियम हुंदे है, हार्ट हेल्थ ले बहुत अच्छे हैं, फाइबर बहुत हुंदा है, और सानो इंस्टेंट एनरजी प्रवाइड कर दे, डाइस्टिव सिस्टम नो भी बहुत अच्छा इंप्रूव कर दे, हुन खजूरां साथ यह रेडी हो गई है, हुन आपा एक ग्राइंडर जार लेल मांगे, अधे विछ अम्रूद, खजूरां ते केले पाद मांगे, दो तिन खजूरां आप राख लमांगे, ग्राइंड करन तो बिना, इना नो आपा बादशी यूज करांगे, ते केले भी ते 1 फोर्थ कप प्लस 2 टेबल स्पून, मैं शैद एड किता है, ठीक है जी, एक चोटा चमच वनिला एसेंस एड कर देता है, तुसी ती जगह ते दालचीनी दा पाउडर या फिर एलाईची दा पाउडर 1 फोर्थ टीस्पून एड कर सकते हो, हुन मैं 1 फोर्थ कप रिफ करणे साल एक्या आर पाउडरे एकार आर खिए गरडियंट्स पाउडर मैं अज्ट्ण कर लागे साल पाउडर को रिफे एक शाड़ जागे भूल तरीख में अपाउडरे पाउडरे शांग कर खिए ल्या है, आपाउडर प्लोर्थ एलाः आर लागे टोल ब्राइडरे, तो खराब ना होई ते हम साड़ा केक जड़ा है वह बहुत सौफ्ट और स्पॉंजी बने फ्लफी बने काटन फोल्ड मैथन आप मिक्स करके हुना आप जड़े खजूरा थे एक रोट चॉप करके रखे सी ओ भी मिक्स कर दमांगे बहुत ही जेंटली मिक्स करांगे ती भी मिक्स करके या फिर कजूरा थे नाल वे दुश्ट कर सकते हो टैप करना तो बाद अवं चे रख दूप प्रीईट कर लीए थे मैं दस मिनट तक फिर फ्यमिनटले बेक करके उस तो बाद देखे है मैं तो कुकर जा कड़ाई नो भी प्री हीट करके उदे वीच भी केक पेंटी मिनट बाद जदो मैं चेक कीता था हलका जा नाइफ टेल लाग रहा थी ता फिर मैं आवन बांद करके 10 मिनट मैं गरम अवन्दे विच ही रहा था उस तो बाद मैं डी मोल्ड कीता है मैंनो थोड़े जल्दी है इस करके मैं हलका गरम गरम ही कट रही है पर केक नो बिल्कुल तुसी ठंडा करके ही कटे हो नहीं तब बहुत सॉफ्ट होन करके ना पीसे स्टूट दे रहन दे है जदो मैंनो बैटर नो केक टेंच पाया सी ना तो मैं चोको चिप सूप पा देते थोड़े गार्निशिंग ली ओधी क्लेप नहीं आई है ते होन मैं तोन केक कट के दिखा हमांगी बहुत ही अच्छा केक बनिया है और खुष्भू भी बहुत ही अच्छी आ रही है और ए फ्रूट केक है बहुत ही हेल्दी है बहुत ही डिलिशियस है ते कोई पीसिस कट कर ले तो उन्हाँ वेच सेंडविच वांगो थोड़ा चॉकलेट फिल करकी फिर उननों सजाया चैरी देना जैडी ग्लेस्ट चैरी हुंदी कुरांदा चैरी भी कैंदे उनु मुरबबा चैरी वी कैंदे तुसी जीवें मर्जी डेकोरेट कर सकते हूं देखन भी बहुत ही सुंदर लग दे चोटे-चोटे बाइट्स ते खान भी बहुत ही स्वाल दे तुसी भी इससे तरह केक बनाके एंजोय करना तो अपनी फीडबेक में जरूर देना जी एक मेरे चैनल नों सब्सक्राइब करना बिलकुल ना पुलना तो अपनी प्रेंड्स और इसक्राइब कर देना जी था यह रूर कर देना जी था था ना था ना आइए था यह रूर बहुत हुत है